पेटेदी असलाम अलेकम ये दोसरा एहम काम है जो हम करने जारें पहला एहम काम था टिक्निमेटिक रेशोज आप 30 डिग्री, 45 डिग्री और 60 डिग्री फाइंड करना और अब हमें ये फंडमेंटल फार्मूले करने हैं एक्सेम में आता है प्रूफ देट साइन स्क्वाइर थीटा प्लस कॉस स्क्वाइर थीटा इस इकल टू बन आपको ये थाबत करना है और राइट अंगल ट्राइंगल की मदब से थाबत करना है तो इसके प्रूफ के लिए लिखेगा प्रूफ के लिखेगा इन विच राइट अंगल ट्राइंगल बना ली दिएगा ये ए है ये बी है और ये वर्यक्स ए है ये एंगल थीटा है ये एंगल 90 डिगरी है जिसका डिबबा बना रखा है इस vertex के सामने वाले side की length A है और इसके सामने वाली length C है और इसकी सामने वाली length B है ये side perpendicular कहलाएगी बड़ी detail से मैं आपको सिखा चुका हूँ ये base कहलाएगी और ये hypotenrials जिसे मैं मज़ाद में hypopotermals कहता हूँ इसमें length of side CB जिसे आपने small A कहा है ये है perpendicular पुरा लिखेगा length of side AC जिसे आपने small B से जाहर किया है इस इस base length of side AB जिसे आपने छोटे C से जाहर किया है ये है hypotenuse पुरा लिखेगा according to Pythagoras theorem तो Pythagoras theorem है A square plus B square is equal to C square यहनी perpendicular का square plus base का square is equal to hypotenuse का square दो sides के square का sum हमेशा T C side के square के equal होता है ये है Pythagoras theorem अब जरा गोर की जिएगा जो चीज़ आपको साबत करनी है उसमें जिकर किस किस का है उसमें जिकर है sine theta का और उसमें जिकर है cos theta का sine theta है perpendicular upon hypotenuse or cos theta है b sapon hypotenuse what is the common value in this ratio C shabash hypotenuse इन दोनों में गोर की जिएगा C divide करने वाला है तो आपने करना क्या है अब समझेगा यहां लिखेंगे divide both sides by C square क्योंकि फार्मूले में देखे sine square theta cos square theta है तो आपको अगर गोर करें अगर मैं इसे square करता हूँ तो यह भी क्या होंगे square होंगे तो common value यहां पर है divide करने वाला C square तो आप यहां पर लिखेंगे step खुद ही बन रहे हैं देखो आप यहां पर लिखेंगे divide both sides by C square तो आपने left side की दोनों values को भी C square से divide कर दिया और right side की single value को भी C square से divide कर दिया यह दोनों cancel होगे बन के table पर तो पेटा आप इसे लिख सकते हैं A upon C square plus B upon C square is equal to 1 तो आप को पता है A upon C है sine theta और B upon C है cos theta by putting the values by putting the values आपने इसकी दगा value put करनी है और इसकी दगा आप लिखेंगे sine theta इसकी दगा value put करेंगे cos theta तो sine square theta plus cos square theta is equal to 1 आपने थाबत कर दिया मेरे जीनियस बच्चों ने थाबत कर दिया अब मैं आपको second identity का proof करवा रहा हूँ और second identity है one plus ten square theta is equal to six square theta करना सारा इसी तरह है बस change होगा ये मैं आपको short tricks बताता हूँ change होगा बेटा जी ये बाकि सब कुछ वैसा ही लिखा जाएगा जैसे मैंने ये करवाया है आपने अब जो साबत करना है उसे देखिएगा उसमें किस किस का जिकर है उसमें जिकर है ten theta का भी और उसमें जिकर है sec theta का भी जरा आप trigonometric ratio जीन में लाइए तो आप मुझे बताइए यहाँ ten theta क्या लिखोगे आप perpendicular upon base और sec theta क्या लिखोगे आप hypotenuse upon base तो what is the common value here what is the common value here शाबाश B तो आपने क्या लिखना है divide both sides by B नहीं B square क्या दोनों तरफ आपने divide करना है B square से A square को भी और B square को भी दोनों को B square से divide किया और right side पर C square को भी B square से divide किया ये B square इस B square को cancel कर देता है तो A square upon B square plus one is equal to C square upon B square आप इसे one plus A square upon B square is equal to C square upon B square लिख सकते हो लिख सकते हो और गोर करो कि आपने यहाँ A square upon B square को इस तरह लिख देना है कोई फर्क नहीं पड़ेगा और मजीद गोर करें चाहें तो side पर लिखने A upon B इस right angle triangle में 10 theta है और C upon B इस right angle triangle में sec theta है तो by putting the values आपने लिखा तो आपने values पुट कर दी इसकी डगा 10 theta आपने लिख दिया 10 theta का whole square और इसकी डगा sec theta लिख दिया sec theta का whole square one plus 10 square theta is equal to sec square theta यह आपने पुरूव कर लिया बहुत एहम काम करवा रहा हूं बेटा जी और मेरे समझदार बच्चो तीसरा formula जो आपने करना है इसका पुरूव करना है इसी टेक्नीक से देखो यहां तक सेम नोट करोगे divide both side by आपने लिखना है और यहां पर आपने formula का reference नहीं देना अपने सोचने के लिए values लिखनी है किसकी value लिखनी है जिसका जिकर है cot theta का जिकर है और cosec theta का जिकर है और उसके बाद आपने यह steps करने हैं गोर की दिए cot theta क्या होता है base upon perpendicular cosec theta क्या होता है hypotenuse upon perpendicular तो आपको divide करना है a square से तो आपने a square से दोनों तरफ divide किया a square upon a square plus b square upon a square is equal to c square upon a square तो ये दोनों आपस में cancel होगे one plus b square upon a square is equal to c square upon a square आप इसे इस तरह भी लिख सकते हैं side पर हवाला दे दीजिए आप जानते हैं कि b upon a जो है वो cot theta है और c upon a जो है वो cosec theta है तो one plus cot square theta is equal to cosec square theta आपने ये भी इसाबत कर दी है बहुत अहम है बटा तो आज का काम मुकमल हुआ ओके बटा बटा आफिज